नमस्कार दोस्तों, study PET में आपका स्वागत है। आइए इस वीडियो में देखते हैं 29 दिसंबर को हुए एनटीपीसी एग्ज़ाम के सारे शिफ्ट के कुछ क्वेश्चन के बारे में जो विद्यार्थियों द्वारा बताया गया है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्य छात्रों को भी इसका लाभ मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के जनक के बारे में पूछा था, तो इसका आंसर होगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उसके बाद पूछा था डिमोनेटाइजेशन के समय आरबीआई के गवर्नर यानी नोटबंदी के समय आरबीआई के गवर्नर कौन था, तो इसका आंसर है उर्जित पटेल। इस समय शक्तिकांत दास हैं जो 25वें गवर्नर हैं और उर्जित पटेल जो हैं 24वें गवर्नर थे। उसके बाद पूछा था आईपीएल 2020 के विजेता के बारे में, तो आईपीएल 2020 के विजेता मुंबई इंडियन है। उसके बाद पूछा था महात्मा गांधी द्वारा संचालित कांग्रेस अधिवेशन। महात्मा गांधी ने केवल एक ही कांग्रेस के अधिवेशन जो बेलगांव 1924 में हुआ था उसी में बस एक ही अधिवेशन में भाग लिए थे वो। उसके बाद यूनेस्को का मुख्यालय पूछा था, तो यूनेस्को का मुख्यालय जो है पेरिस फ्रांस में है। फिर पूछा था सार्क का सदस्य देश कौन नहीं है, तो सार्क का सदस्य देश इसमें भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और मालदीव है, तो ये सार्क के सदस्य देश हैं। फिर पूछा था पाइथन क्या है, तो पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। फिर पूछा था जातक कथाओं से संबंधित प्रश्न पूछा था, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट पूछा था केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन का मुख्यालय, तो केंद्रीय औषध मानक नियंत्रण संगठन का मुख्यालय नई दिल्ली में है। फिर नेक्स्ट पूछा था बेरी बेरी किस विटामिन की कमी के कारण होता है, तो इसका आंसर है विटामिन बी वन। नेक्स्ट पूछा था गीता गोविंदा के लेखक के बारे में, तो गीता गोविंदा के लेखक जयदेव हैं। नेक्स्ट पूछा था निम्नलिखित में से क्या एक जीवाणु रोग है, तो जीवाणु रोग के बारे में पूछा था, इसको देख लीजिएगा। कल भी ऐसे एक प्रश्न पूछा था, यानी 28 तारीख को भी ऐसे एक प्रश्न पूछा था। फिर पूछा था भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, तो प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क है जो उत्तराखंड में है, पहले उत्तर प्रदेश में था, अब उत्तराखंड में हो गया है।
फिर पूछा था चूने के पानी का फार्मूला क्या है? तो चूने के पानी का फार्मूला सी ए ओ एच है, यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। फिर नेक्स्ट पूछा था प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का नाम, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को न्यूक्लियॉन कहा जाता है। फिर पूछा था एच टी टी पी का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म पूछा था, तो एच टी टी पी का फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol. Full form से एक क्वेश्चन जरूर पूछ रहा है सारे एग्जाम में। फिर पूछा था तेलंगाना के राज्यपाल के बारे में, तो तेलंगाना के राज्यपाल हैं तमिलिसाई सुंदरराजन। नेक्स्ट पूछा था बाबर के पिता के बारे में, तो बाबर के पिता थे उमर शेख मिर्जा। नेक्स्ट पूछा था तेलंगाना के मुख्यमंत्री के बारे में, तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। के का मतलब होता है कलवा कुंतला चंद्रशेखर राव। फिर पूछा था जापान का पीएम कौन है, तो जापान के पीएम हैं योशिहिदे सुगा। नेक्स्ट पूछा था शुक्रेश्वर मंदिर कहाँ है, तो इसका आंसर है असम में शुक्रेश्वर मंदिर है। उसके बाद पूछा था जीएसटी किस प्रकार का कर है, तो जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट पूछा था शान कॉनरी कौन है, शान कॉनरी के बारे में पूछा था, तो शान कॉनरी मशहूर अभिनेता हैं। इन्होंने पहली बार जेम्स बॉन्ड के बड़े पर्दों पर जीवन किया था। फिर पूछा था पीर पंजाल सुरंग के बारे में, तो पीर पंजाल सुरंग को किस नाम से जाना जाता है, तो अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे पीर पंजाल सुरंग का नाम रखा गया है। नेक्स्ट पूछा था दुनिया में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील के बारे में, तो ये बैकाल झील है जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। नेक्स्ट पूछा था 2020 के लिए पृथ्वी दिवस का थीम क्या था, तो क्लाइमेट एक्शन पृथ्वी दिवस का थीम था। नेक्स्ट पूछा था आईसीसी मुख्य का मुख्यालय के बारे में, तो आईसीसी का मुख्यालय जो है दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है और चेयरमैन इसके हैं ग्रेग बार्कले। नेक्स्ट पूछा था राष्ट्रीय के राष्ट्रपति के अनुच्छेद पर आधारित प्रश्न पूछा था, तो आप लोग ये देख लीजिएगा थोड़ा सा अनुच्छेद वगैरह के बारे में। तो इसमें इस इसमें पूछा था राष्ट्रपति के अनुच्छेद के बारे में। उसके बाद पूछा था इंडियन बैंक इंडियन बैंक का टैग क्या है, तो इंडियन बैंक का टैग है आपका अपना बैंक यानी योर ओन बैंक, इसका टैग लाइन है इंडियन बैंक का। नेक्स्ट पूछा था कौन सा अंग पित्तरस का स्राव करता है, तो पित्तरस का स्राव जो है यकृत करता है, जबकि पित्ताशय में पित्त जमा होता है। इसके बाद पूछा था यूएनओ का प्रमुख कौन है, तो यूएनओ का प्रमुख है एंटोनियो गुटेरस। नेक्स्ट पूछा था कांग्रेस की स्थापना किसने की, तो कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह को बॉम्बे के गोकुलादास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में हुआ था कांग्रेस की स्थापना। उसके बाद पूछा था लाइकेन क्या है? तो लाइकेन निम्न श्रेणी की छोटी वनस्पति है, लाइकेन। उसके बाद पूछा था रॉबर्ट हुक ने क्या खोजा था? तो इसका आंसर है मृत कोशिका को खोजा था रॉबर्ट हुक ने। उसके बाद पूछा था कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक स्वीकर्ता है? तो ए बी जो है ये सभी को ग्रहण करता है। नेक्स्ट पूछा था मानव विकास सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष पे है? तो शीर्ष पे नॉर्वे है और भारत का 131वां स्थान है। इसको भी देख लीजिएगा, हो सकता है अगले एग्जाम में पूछ ही दे किसी में। नेक्स्ट पूछा था आरबीआई के गवर्नर के बारे में। तो आरबीआई के गवर्नर इतना आसान क्वेश्चन पूछा था, तो आरबीआई गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, ये 25वें गवर्नर हैं, इसको याद रखिएगा, हो सकता है अगले एग्जाम में पूछ दे 25वें गवर्नर के बारे में। नेक्स्ट इसके बाद पूछा था एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के प्रश्न के बारे में। उसके बाद पूछा था आदर्श ग्राम योजना के भगवान यानी पिता कौन है? तो इसका आंसर है जेपी नारायण। नेक्स्ट पूछा था भूटान की राजधानी, तो भूटान की राजधानी थिम्पू है। नेक्स्ट सन्यासी विद्रोह पर सवाल पूछा गया था, तो उसको देख लीजिएगा आप लोग, फिर हो सकता है अगले एग्जाम में पूछ दे इसी से संबंधित प्रश्न। नेक्स्ट पूछा था किस वर्ष में सांची स्तूप को यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में सांची स्तूप को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। उसके बाद पूछा था संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। तो संविधान से भी संबंधित आज लगभग दो क्वेश्चन पूछे गए थे शिफ्टों में। उसके बाद पूछा था भारत का पहला टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो इसका आंसर है जिम कार्बेट। फिर पूछा था पीएम के वी वाई का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म पूछा था P M K V Y V Y का, तो इसका फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। नेक्स्ट पूछा था सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो इसका आंसर है अल्बर्ट आइंस्टीन ने सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। उसके बाद पूछा था स्केलर और वेक्टर का मात्रक क्या है? फिर पूछा था परमाणु से संबंधित प्रश्न पूछा था, लेंस से संबंधित भी प्रश्न पूछा था। फिर पूछा था स्वराज की मांग कब की गई थी? तो स्वराज की मांग 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में प्रस्ताव पारित कर भारत के लिए पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। यानी स्वराज की मांग जो है 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किया गया था। उसके बाद पूछा था चंद्रयान द्वितीय का प्रक्षेपण यान के बारे में पूछा था, तो चंद्रयान द्वितीय का प्रक्षेपण यान G S L V M K three M one है।
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अन्य कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में सुझाव दें। धन्यवाद।